जैसा कि आप तमाम लोग जानते हैं कि किस तरह से बांग्लादेश के प्रधानमंत्री देश छोड़ करके फरार हो गई, बांग्लादेश में तख्ता पलट हुआ। आप तमाम लोग जान रहे हैं कि किस तरह से वहां पर छात्र जो है वो लगातार आंदोलन कर रहे थे। असल में जो कुछ बांग्लादेश में हुआ वो कोई धर्म को लेकर के लड़ाई नहीं हो रही थी। वहाँ के आम लोग त्रस्त थे, वहाँ तमाम जो कहा सकता है संप्रदाय के लोग थे, तमाम धर्म मजहब के लोग थे, वो तमाम लोग त्रस्त थे और इसी वजह से वो सड़कों पर उतरे, आंदोलन किया। आरक्षण से वो काफ़ी परेशान थे। तीस प्रतिशत आरक्षण सिर्फ और सिर्फ एक दो प्रतिशत लोगों को दिया जा रहा था, जिससे वे नाराज़ थे। और यह आंदोलन आज से नहीं बल्कि बहुत पहले लंबे अरसे से हो रहा था। लेकिन यह आंदोलन विकराल रूप लेता गया जब उन आंदोलनकारी छात्रों को देशद्रोही बता दिया गया, उन्हें रजाकार कह करके बताया गया। रजाकार उन्हें बताया गया था जिन्होंने सन उन्नीस सौ इकहत्तर में बांग्लादेश की आज़ादी की लड़ाई के लिए, आज़ादी की लड़ाई के बीच बांग्लादेश की, बांग्लादेश के लिए गद्दारी जिन लोगों ने किया था उन्हें रजाकार बताया गया था, यानी कि जो देशद्रोह थे उन्हें जो है रजाकार कह के बुलाया गया। और शेख हसीना ने इन आम छात्रों को रजाकार जब कहा तो ये गुस्सा और भी ज़्यादा बढ़ा। और नतीजा आपने देखा कि जब सरकार जो है वो वहाँ पर आपने देखा था कि छात्रों पर उन्होंने गाड़ियाँ चलवा दी, कुचलवा दिया, गोलियाँ चलवा दी, तब भारत के राइट विंग्स के कुछ लोग कह रहे थे कि ऐसे जो है भारत में करने की ज़रूरत है, भारत में यही ट्रीटमेंट करने की ज़रूरत है, इस तरह की बात करने लगे। लेकिन जब वहाँ के छात्र और उग्र हुए और अपने देश के प्रधानमंत्री को देश छोड़ने पर मजबूर कर दिए, तो वही राइट विंग भारत वाले अब ये कह रहे हैं कि देखो वहाँ के लोग क्या कर दिए, क्या कर दिए। अरे भाई, पहले तो आपको एक स्टैंड रखना चाहिए था, तो अब आपको ये बात मान करके चलना चाहिए कि वहां के छात्रों ने जो किया वो सही किया, क्योंकि प्रधानमंत्री छोड़ करके भाग गई, देश को छोड़ करके भाग गई। खैर, इन मुद्दों को छोड़ दीजिए। मामला अब यह है कि इन तमाम मुद्दों के बाद, इन तमाम मसलों के बाद अब भारत की मीडिया और भारत के कुछ लोग जो हैं, भारत की कुछ मीडिया प्लेटफॉर्म, भारत के कुछ मीडिया प्लेटफॉर्म और भारत के कुछ लोग सीधे तौर पर अब ये मैसेज देने की कोशिश कर रहे हैं कि बांग्लादेश में हिंदू महफूज नहीं है। इस बीच एक बड़ी खबर निकल करके ये सामने आ रही है कि लीटन दास, जो कि बांग्लादेश के आ, टीम में शामिल हैं, एक नॉन मुस्लिम प्लेयर हैं, एक हिंदू प्लेयर हैं, उनके घर को आग लगा दी गई है। ये खबर Social Media पर जम करके वायरल हो रही है। लोग ये कह रहे हैं कि जिस प्लेयर ने बांग्लादेश का नाम रोशन किया, जिसने जो है दुनिया भर में जा करके बांग्लादेश को पहचान देने का काम किया, उन लोगों को भी इन इस्लामवादियों ने नहीं छोड़ा। जी हाँ, इस तरह की बातें की जा रही है, वही बात मैं आपको बता रहा हूं। यानी कि सीधे तौर पर यह बताने की कोशिश की जा रही है कि बांग्लादेश में हिंदू सेफ नहीं है, उन्हें मारा जा रहा है, उन्हें जलाया जा रहा है, काटा जा रहा है, तरह तरह के मैसेज देने की कोशिश की जा रही है। लेकिन आइए हम आपको बताते हैं कि आखिरकार जिस घर को आग लगाई गई है, क्या लीटन दास का ये घर है या नहीं है, ये एक बड़ा सवाल है। हम आपको इस पूरे मामले पर यह जानकारी देते हैं कि ये घर लीटन दास का है ही नहीं, यानी कि जो वहाँ के प्लेयर हैं, बांग्लादेश के प्लेयर, उनका नहीं है। हाँ, Liton Das का नहीं है, लेकिन ये है एक प्लेयर का है, इसमें कोई शक नहीं है। लेकिन आपको बताएं कि ये प्लेयर कोई नॉन मुस्लिम नहीं है, कोई हिंदू नहीं है, बल्कि एक मुसलमान है और उसी के घर पर यह आग लगाई गई है। अब सवाल ये उठता है कि आखिरकार ऐसा क्यों किया गया है। असल में वो पूर्व बांग्लादेशी खिलाड़ी हैं, उनका ताल्लुक शेख हसीना से बहुत अच्छा था, वो चुनाव भी लड़ रहे थे, शेख हसीना की पार्टी से उनका ताल्लुक था और यही वजह है कि उनके घर पर आग लगाई गई। लेकिन इसमें लीटन दास का कोई मामला ही नहीं है। लेकिन भारत में बैठे हुए कुछ लोगों को नफ़रतें पड़ोसनी हैं। असल में उनके निशाने पर भारत के जो अल्पसंख्यक हैं वो हैं और यही वजह है कि वो इस तरह के मैसेज देने की कोशिश कर रहे हैं। आपको बताएं, देखिए किस तरह से ये दीपक शर्मा है, नफरत फैलाने का काम कर रहा है। बांग्लादेशी क्रिकेटर लीटन दास के घर को आग लगा दी इस्लामिक आतंकवादियों ने। लेकिन इस गधे को ये बात मालूम नहीं है कि इससे ये समझता है कि ये आदमी जो है वो कुछ भी बोल देगा, इसको लगता है कि सब इसी की तरह गधे हैं, लेकिन ऐसी बात है नहीं। बहुत सारे लोग सच जानते हैं, समझते हैं, जानते हैं और इसी वजह से लोगों ने बाज़ाब्ता ये बात कही है। झूठ में झूठ हद होता है। ये मुशर्रफ नारायण होम वेंडलाइज टॉर्च, यानी कि मुशर्रफ जो प्लेयर थे वहाँ के, उनका ये घर है, इसका घर नहीं है। यानी कि ये फेक न्यूज़ फैलाई जा रही है, ये लीटन दास का घर है ही नहीं। बांग्लादेश के Hindu Cricketer Liton Das का नहीं, बल्कि इस खिलाड़ी का घर जो है आंदोलनकारी ने फूका है। तो अब हम आपको बता दें कि वो है कौन। ये देखिए, ये वो प्लेयर है बांग्लादेश के, जिनका असल में ये घर है। नफरती लोग कभी नहीं सुधरने वाले। बांग्लादेश के प्रधानमंत्री ने अपने पद से इस्तीफा दिया और देश छोड़कर भाग गई। बांग्लादेश में अजीबोगरीब माहौल बना हुआ है। इस बीच कुछ नफरतियों ने जो है यह अफवाह फैला दिया कि बांग्लादेश में बांग्लादेश के cricket player cricketer Liton Das का घर जला दिया गया है, जबकि यह खबर मुकम्मल जो है वो झूठ है। सच्चाई यह है कि बांग्लादेश के पूर्व क्रिकेटर और पूर्व कप्तान मुशर्रफ ए मुर्तज़ा के शेख हसीना के बहुत करीबी माने जाते हैं, जो कि काफ़ी करीबी माने जाते हैं, चुनाव भी लड़ते हैं। प्रदर्शनकारियों ने उनके घर को जलाया है, लेकिन नफरतियों नफरत फैलाने वालों ने जो है सीधे तौर पर यह बताने की कोशिश की कि लीटन दास के घर को जलाया गया है। तो ये एक फर्जी खबर है, झूठ है। इसी तरह एक और खबर फैलाई जा रही है जिसमें यह दावा किया जा रहा है कि एक लड़की का जो है वो रेप कर रहे हैं चार पांच लोग मिल करके, और उसमें टेक्स्ट लिखा आ रहा है अल्हम्दुलिल्लाह, और इस तरह की बातें जो है लंबी चौड़ी लिखी गई है। वो भी तस्वीर जो है वो फ़र्जी तस्वीर है। वो तस्वीर आपको बताएं, वो घिनौनी तस्वीर किसी और मुल्क की नहीं बल्कि भारत की है और भारत में वो रेप का मामला हुआ था गालिबन 2021 या 2018, इन्हीं दोनों किसी एक साल में, शायद 2021 में हुआ था। तो उस मामले को जो है बांग्लादेश का कह करके साझा किया जा रहा है कि देखो वहाँ हिंदुओं हिंदुओं की बच्चियों के साथ इस तरह के मामला सामने आ रहे हैं, जो कि सरासर एक फ़र्जी और झूठ और फरेब है। तो आप तमाम लोग इस वीडियो को ज़रूर शेयर कर दीजिए, जहां पर भी इस तरह के पोस्ट किए जा रहे हैं कि लीटन दास के घर को जलाया जा रहा है, वहां आप इस लिंक को साझा भी कर सकते हैं।